बायो के फील्ड में ना सबसे ज्यादा सुने जाने वाली चीज क्या है? DNA, DNA, DNA. जो भी चीज होने वाली है DNA के ऊपर होने वाली है। कोई भी एक्सपेरिमेंट DNA, कुछ भी चेंज करना है DNA में कर दो भाई, जीन में कर दो, क्रोमोसोम में कर दो। बेसिक क्या घूम फिर के आता है? DNA. DNA और RNA हम एक ही चीज मानते हैं, लगभग उनकी फंक्शन वगैरह भी सेम ही है, बट हमारा जैसे DNA यूज आ रहा है तो DNA हो गया, RNA यूज आ रहा है तो RNA हो गया। तो बेसिक उसमें क्या होता है, जो DNA होता है बना कैसे होता है, कैसे काम करता है, वो चीजें हम बहुत डिटेल में पढ़ने वाले। बट आज ना हम उसका एक कंपोनेंट है जो DNA बना होता है ना, तीन चीजों से बना होता है, एक तो बेस से, एक शुगर से और एक फॉस्फोरिक आयन से, ठीक है।
एक सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है कि घर वाले ट्रिप के लिए कैसे
तो जो इसका बेस होता है ना, बेस होता है नाइट्रोजीनियस बेस होता है, प्यूरिन एंड पिरामिडिन, वो हम देखने वाले हैं उनके स्ट्रक्चर। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं और मजा भी आएगा आपको करने का। थोड़ा सा रट्टाफिकेशन है बट कर लोगे अच्छा रहेगा। तो ये क्या था, Nucleic Acid है जो भी अपना
बात करें, एक तो आ जाती है एनडीए के बाद
DNA और RNA, ठीक है, वो किससे बने होते हैं?
लेफ्टिनेंट
न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड किससे बना होता है अभी अभी बताया, बेस जो कि प्यूरिन और पिरामिडिन होने वाले हैं, 5 कार्बन शुगर वो हो गया, और एक फॉस्फोरिक एसिड का अपना आयन हो गया, ठीक है। उसके बाद हो गया हमारा ये प्यूरिन का स्ट्रक्चर। अब इसमें क्या हो गया हमारा प्यूरिन, प्यूरिन भैया दिखता है ऐसे ऐसे, इसमें ना दो रिंग है, एक तो ये रिंग हो गई और एक होगी रिंग ये, ठीक है। अब इसका ना देखो, एक ये रिंग बना के एक साइड वाली रिंग, ठीक है, अपने कार्बन बैलेंसेस देख लेना, सेटिस्फाइड हो जाएगी, 4 होती है, ठीक है। उसमें N फिर N, 2 यहाँ पे आ गए और 2 N इधर आ गए, ये याद रखना है। अभी N किस में ज्यादा है, अपना प्यूरिन में ज्यादा है, पिरामिडिन में कम है, ठीक है। और इसकी नंबरिंग देख लो, जो ये रेड कलर से मैंने नंबरिंग दे रखी है, जैसे हम नोमेनक्लेचर करते थे ना 11th class में, वैसे ही ये नोमेनक्लेचर करना है। स्ट्रक्चर बना के 4 बार, ठीक है, वो याद कर लेना है। उसके बाद ये नंबरिंग कर लेनी है। उसके बाद ये देखना है कि जिस नंबर का, जैसे नाइट्रोजन 1 नंबर पे ये आया कहां से है, एस्पर्टेट अमीन अपना वो है, उससे ये अपना आ गया, ठीक है।
पोस्टिंग और एक आती है सीडीएस के बाद, कंबाइंड डिफेंस सर्विस।
फिर फॉर्मेट, जो फॉर्मेट है अपना, उससे अपना सेकंड वाला कार्बन आया है।
इसमें क्या होता है कि आपको।
तीसरा और नौवां नाइट्रोजन कहां से आया, अमाइड ऑफ ग्लूटामिन, ठीक है। फिर ये बेचारे 7 5 4 कहां से आया, ग्लाइसिन से, जो सबसे छोटा अमीनो एसिड है। उसके बाद ये 6 नंबर वाला कहां से आया है, रेस्पिरेटरी CO2 से ये आया है। और लास्ट में हमारा क्या बच गया, 8, ये कहां से आया, फॉर्मेट से। फॉर्मेट से कौन कौन से आया, 2 और 8 कहां से आए हैं, फॉर्मेट से। 3 और 9 कहां से आए हैं, अमाइड ऑफ ग्लूटामिन से। और ये बेचारा ये ग्लाइसिन से, ये जो 6 नंबर वाला कार्बन है रेस्पिरेटरी CO2 से, और ये एस्पार्टेट का अमीन है। तो बेसिक सिंपल सी बात क्या है कि आपको 2-4 बार ये लिख के देख लेना, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या पूछ लिया जाता है कि जो प्यूरिन का 9वें नंबर का वो है नाइट्रोजन कहाँ से मिलता है हमें, भैया क्या बताना, अमाइड ऑफ ग्लूटामिन, कुछ इस टाइप का क्वेश्चन आएगा, ये आपको कर लेना है। उसके बाद हम देखने वाले हैं कि ये जो अपना पिरिमिडीन है इसका कैसा स्ट्रक्चर है, इसका बेचारे का छोटा सा स्ट्रक्चर है। देखो ये जैसे अपनी बेंजीन रिंग होती है ना उस टाइप का ही मान लो, ठीक है। एक इसमें जस्ट क्या है, इसमें अपने बेचारे के दो ही नाइट्रोजन है, उसमें कितने थे, चार थे, ठीक है। ये नाइट्रोजन एक जो 3 नंबर वाला कहां से आया, ग्लूटामीन से आया है, और ये जो हाफ है 4 5 6 1 जो इतना बच गया ना ये एस्पार्टेट से आया है, और जो ये बच गया ये अपना CO2 से आया है। ये देखो कितना सिंपल सा। अभी इसमें क्या है, पिरामिडिन कौन कौन से होते हैं, TCU, TCU pyrimidine, TCU pyrimidine, बड़ा नाम छोटा स्ट्रक्चर, बड़ा नाम पिरामिडिन, बड़ा नाम छोटा स्ट्रक्चर, प्यूरिन छोटा नाम बड़ा स्ट्रक्चर, ये याद रखना है, ठीक है। अभी देखो जो भी क्वेश्चन आने वाले हैं ना आपके थ्योरेटिकल एग्जाम हो गया या इंटरव्यू वगैरह क्वेश्चन में, तो आप इतना सोचो कि डायरेक्ट ये पूछ लेंगे कि भैया आपने प्यूरिन और पिरामिडिन सुना है तो डिफरेंस बता दो, ठीक है।
सीडीएस के और एनडीए को, एनडीए को और सीडीएस।
तो आप कुछ तो डिफरेंस इससे बता पाओगे कि इसमें उसमें 4 नाइट्रोजन है प्यूरिन में और इसमें 2 ही नाइट्रोजन है, इसमें एक ही रिंग है उसमें 4 रिंग है।
फिर अपना सीएपीएफ में असिस्टेंट कमांडर लेक्चरर पोस्ट होता है, ये बहुत अच्छी पोस्ट है, साल में एक बार ये भी एग्जाम होता है।
बट 2-3 मेजर डिफरेंस है जो इससे नहीं पता लग पाएगा।
फिर आईबी वगैरह, इंटेलिजेंस ब्यूरो वगैरह में इंटेलिजेंस ऑफिसर, ACIO वगैरह।
वो मेजर डिफरेंस ये है कि जो प्यूरिन है ना उसका मेल्टिंग टेम्परेचर ज्यादा है क्योंकि नाइट्रोजन ज्यादा है, इसका बेचारे का मेल्टिंग टेम्परेचर कम ही है। इसका रीजन ये नहीं है कि नाइट्रोजन ज्यादा, बट स्ट्रक्चर इतना कॉम्प्लेक्स है तो ज्यादा जल्दी मेल्ट नहीं हो पाता वो, ठीक है। एक क्या है कि अगर इसको प्यूरिन को कैटाबॉलिज्म इसको तोड़ दिया हमने तो क्या होगा, यूरिक एसिड बनेगा। क्या बनेगा, यूरिक एसिड। और इसको जब हम पिरामिडिन को तोड़ेंगे तो क्या बनेगा, CO2 बनेगी, बीटा अमीनो एसिड बनेंगे और लास्ट में अमोनिया बनेगा, ठीक है।
उसके बाद banking में देखो आईबीपीएस है वो अलग से पूरा सिस्टम है बैंकिंग का, वो अपना एक अलग से अपनी पोस्ट निकालता है, ठीक है, पीओ वगैरह की।
तो हमें ये याद रखना है, कितना सिंपल सा है, 4-5 बार लिख के देख लेना है।
जो एसबीआई है जो सबसे बड़ी बैंक है वो अपना अलग से निकालती है, और एक आरबीआई जो इनका सबको ध्यान में रखती है।
कहीं ना कहीं CSIR NET, DBT BAT, biotech का अपना बायोटेक वाला गेट या लाइफ साइंसेज वाला गेट, कहीं ना कहीं आपको सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड टकरा जाना है।
देखो इसमें तो क्या होगा कि एसबीआई अपना काम चलाने वाली है, एसबीआई काम की पता चल जाएगा।
तो 4-5 बार रिपीट कर लेना, आ जाएगा। सिंपल सा टॉपिक है, ज्यादा हेडेक लेने की जरूरत नहीं है, बस 4-5 बार प्रैक्टिस कर लेना है।
तो जो बाकी बैंक बच गए ना वो क्या करते हैं, अलग से अरे अलग अलग नहीं देता, वो आईबीपीएस को बोल देता है कि भाई हमारे नाम पे दे लो और हमें बता देना कि हमारे हिस्से का हमारा।
साथ में आपको जो अमीनो एसिड वाली हमारी वीडियो, उससे वो अमीनो एसिड की प्रैक्टिस कर लेना है, आपको कहीं ना कहीं 1-2 नंबर की जरूर ना जरूर आपकी हेल्प हो जानी है।
तो ये पीओ वगैरह की ऑफिसर की पोस्ट तो बहुत अच्छी होती है, ठीक है, वो निकल जाती है।
तो enjoy the joy of life.
और फिर अपना
जय हिंद।
ठीक है, all the best, enjoy the joy of life, thank you.